दोस्तों, Ganesh Chaturthi आने वाली है और Ganesh Chaturthi special में आज की रेसिपी में हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं बहुत ही आसान तरीके से बने चना दाल के स्वादिष्ट लड्डू की रेसिपी। chna dal ke laddu तो आप लोगों ने बहुत तरीके से बनाकर खाए होंगे, बट एक बार हमारी रेसिपी को भी जरूर ट्राई कीजिएगा, ये आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी। अब हम फटाफट से देख लेते हैं चना दाल के स्वादिष्ट लड्डू आसान तरीके से कैसे बनाते हैं। हेलो एवरीवन, मैं Kimi Rathore, आज की best recipe में आपका स्वागत है। लड्डू बनाने के लिए हमने एक बाउल चने की दाल ली है। चने की दाल को बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे और साफ पानी से अच्छे से दो से तीन बार धो लेंगे। दाल में पानी डालने के बाद दाल को हाथ से मसलते हुए अच्छे से धोएँगे ताकि इसमें पाउडर वगैरह लगा हो तो अच्छे से निकल जाए। हमने दाल को अच्छे से धो लिया है। हमने जिस बाउल से चना दाल ली है उसी बाउल से दो बाउल पानी ऐड कर देंगे और ढककर तीन से चार घंटे के लिए दाल को भिगोकर रख देंगे। अब हम मिलते हैं चार घंटे के बाद में। हमने चना दाल को चार घंटे के लिए पानी में भिगोकर रखा था। अब हम इसे देखते हैं। दाल अच्छे से फूल गई है। अब हम बाउल का सारा पानी फेंक देंगे। पानी में भिगोई हुई दाल को जाली वाली टोकरी में डाल देंगे ताकि दाल अलग हो जाए और दाल का पानी अलग हो जाए। हमने दाल का सारा पानी निथार लिया है। अब हम दाल को मिक्सी के जार में ऐड कर देंगे और इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे। हमने इस तरह से चना दाल को मिक्सी में एक मिनट के लिए ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसकी छोटी-छोटी सी टिकिया बना लेंगे और दाल से सारी टिकिया बनाकर एक प्लेट में इकट्ठा कर लेंगे। इस तरह से हमने सारी टिकिया बना ली है। अब हम इनको घी में फ्राई कर लेंगे। हमने टिकिया फ्राई करने के लिए दो से ढाई सौ ग्राम के लगभग देसी घी लिया है। गैस की आंच तेज कर देंगे और घी को कड़क गर्म होने देंगे। घी गर्म हो गया है। अब हम गैस की आंच मीडियम कर देंगे। फ्राई करने के लिए कढ़ाई में एक एक टिकिया हल्के हाथ से ऐड करेंगे। दोस्तों, टिकिया फ्राई करते समय इस बात का ध्यान जरूर रखें, घी बहुत गर्म रहता है, इसलिए इस प्रोसेस को थोड़ा ध्यान से करें। टिकिया एक साइड से थोड़ी फ्राई हो गई है। अब हम टिकिया को पलटा देंगे और दूसरी साइड से भी इसे फ्राई करेंगे। टिकिया फ्राई होने के बाद हल्के गोल्डन ब्राउन रंग की नहीं दिखने लग जाती, तब तक टिकिया को हर थोड़ी देर पर पलटाते हुए फ्राई करना है। टिकिया को तेज आंच पर फ्राई नहीं करें। यदि आप लोग टिकिया को तेज आंच पर फ्राई करेंगे तो ऊपर से जल जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। हमें टिकिया को फ्राई करते हुए सात से आठ मिनट हो गए हैं। टिकिया अच्छे से फ्राई हो गई है और फ्राई होने के बाद इसका कलर भी हल्का चेंज हो गया है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। हमने इस तरह से सारी टिकिया को फ्राई कर लिया है। अब हम इसे आठ से दस मिनट तक ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमने घी में फ्राई करने के बाद टिकिया को ठंडा होने के लिए रख दिया था। इसे दस मिनट हो गए हैं। अब हम सारी टिकिया को तोड़कर मिक्सी के जार में इकट्ठा कर लेंगे और मिक्सी में इसका पेस्ट बना लेंगे। यदि आप लोगों का मिक्सी का जार छोटा हो तो आप लोग थोड़ी-थोड़ी टिकिया तोड़कर मिक्सी में इसका पाउडर बनाएं। इस तरह से हमने टिकिया को मिक्सी में बारीक पीस लिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर।
गैस ऑन कर देंगे, कढ़ाई में एक बाउल चीनी डाल देंगे, आधा बाउल पानी ऐड कर देंगे। हमने जिस बाउल से चने की दाल ली थी उसी सेम बाउल से एक बाउल चीनी ऐड कर रहे हैं। चीनी को अच्छे से मिला देंगे। हमें मीडियम आंच पर चीनी को पकाते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। चीनी पूरी तरह से घुल गई है। चाशनी में एक पिंच रेड फूड कलर add कर देंगे। चाशनी में थोड़ा फूड कलर ऐड कर देने से लड्डू का कलर अच्छा आएगा। यदि आप लोगों को फूड कलर नहीं ऐड करना हो तो आप लोग इसे स्किप भी कर सकते हो। फूड कलर को भी अच्छे से मिला देंगे। गैस की आंच मीडियम रखेंगे और चाशनी को हल्की चिपचिपी होने तक पकाएंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। हमें चाशनी को पकाते हुए पाँच से छः मिनट हो गए हैं। चाशनी पकने के बाद हल्की चिपचिपी हो गई है। आप लोग देख सकते हैं चाशनी में तार नहीं बना है, सिर्फ चिपचिपी हुई है। अब हम इसमें पीसी हुई चना दाल ऐड कर देंगे। चना दाल ऐड करने के बाद गैस की आंच बिल्कुल धीमी कर देंगे और अच्छे से चाशनी में मिलाएंगे। हमने चाशनी में चना दाल को अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे। दो टीस्पून पिस्ता कतरन, दो टीस्पून तरबूज मगज, हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। हमने थोड़ी चीनी मिलाकर सात से आठ इलायची को खड़बट्टे में बारीक पीस लिया है। सारे ड्राई फ्रूट को चाशनी में अच्छे से मिला देंगे। दोस्तों, यदि स्टेप बाय स्टेप आप लोग हमारी रेसिपी को देखकर चना दाल के लड्डू बनाएंगे तो आप लोगों के लड्डू भी आसानी से बन जाएंगे और खाने में भी बहुत टेस्टी लगेंगे। हमने सारे ड्राई फ्रूट को अच्छे से मिला दिया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और लड्डू बनाने के मिक्सचर को थाली में ट्रांसफ़र कर लेंगे। मिश्रण थोड़ा ठंडा हो गया है। अब हम हाथ में थोड़ा-थोड़ा मिश्रण लेकर इस तरह से लड्डू बनाएंगे। लड्डू आप लोग अपने हिसाब से छोटे बड़े बना सकते हो। इस तरह से हमने लड्डू बना लिया है। ऐसे ही सारे लड्डू बनाएंगे। सारे लड्डू बनाकर एक प्लेट में इकट्ठा कर लेंगे। इस तरह से हमने सारे लड्डू बना लिए हैं। थोड़े केसर के धागे से गार्निश कर देंगे। इस तरह से चना दाल के सॉफ्ट और स्वादिष्ट लड्डू बनकर तैयार है। हम आपको एक लड्डू तोड़ के दिखाते हैं। हमारे लड्डू देखने में जितने डिलीशियस लग रहे हैं, खाने में भी उतने ही टेस्टी लगेंगे। दोस्तों, यदि आप लोगों को हमारी चना दाल के लड्डू बनाने की रेसिपी पसंद आए हो तो आप लोग हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, ताकि हम आप लोगों के लिए हर रोज़ नई नई रेसिपीज़ लाते रहें। कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।